Hello student, मेरा नाम bhupendra patel है और आप देख रहे हैं मेरी यूट्यूब चैनल lcs। तो जैसे मैंने Symfony पे दो वीडियो डाले थे कि what is the Symfony and how to install the Symfony with the XAMPP server in Windows, right. So आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि हम जब भी रन करते थे लास्ट वीडियो में तो हम पहले सर्वर को स्टार्ट करते थे, then we will, we can write the that U R L in the our address bar, so we get the result from the XAMPP server. But आप, आपको मैं ऐसी चीज़ बताने वाला हूँ जो इंपॉर्टेंट रहेगी। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सबको रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए, क्योंकि मैं जब भी वीडियो नया डालूँ कोई Symfony का आप तक इजी से पहुंच जाए। तो पहले क्या किया था हमने, चलो रिवाइज कर लेता हूं मैं कि हम CMD ओपन करते हैं। तो CMD में जैसे मैंने बताया था हमने लास्ट प्रोजेक्ट क्रिएट किया था, वो मैं बता देता हूं आपको। Sam C D doc, right. तो जैसे मैंने ओपन किया था, मेरा कंप्यूटर में बता देता हूं आपको कि क्या था एग्जैक्टली। या this is the our project whatever we have created in last video, right. तो आज हम इसको क्या करेंगे कि जो हम 127.0.0.1 कॉलन 8000 पे हम रन करते थे, वैसे ही मैं आज आपको बताऊंगा कि उसको कैसे रन करते हैं एक virtual host से, राइट। तो हम virtual host एक पहले नया प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे, देन उसके बाद एक virtual host क्रिएट करेंगे और उसके थ्रू हम आज का प्रोजेक्ट रन करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। हम पहले करते हैं composer create project skeleton and project का नाम कि suppose test underscore project, okay. Oh sorry, मैंने नाम गलत दे दिया, अंडरस्कोर अलाउ नहीं करता। ओ sorry, what happened, okay okay, sorry sorry sorry, कहाँ पे करना है मैं, Symfony में, ओके गेट इट। सो ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो रहा है, we have to wait a few minutes कि प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है, फिर मैं आपको बताता हूँ। जब भी हम कोई नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं Symfony में, so it will take some two to three minutes, maximum five minutes.
Sorry for this. देखिए ये हमारा प्रोजेक्ट इंस्टॉल हो रहा है। आपको मैं बड़ा कर देता हूँ। ओके, ये हमारा क्रिएट हो गया। चलो हम फोल्डर में जाके देखते हैं। तो यस, ये हमारा प्रोजेक्ट बन गया, राइट। तो इसका मैं रीनेम कॉपी कर लेता हूँ नेम। अब हमें क्या करना है virtual host बनाने के लिए, पहले तो हमें जाना है अपाचे में, राइट। तो अपाचे में जाओगे तो आपको कॉन्फ मिलेगा, then extra and we host. Okay, so we host को मैं एडिट कर देता हूँ अपने नोटपैड से, राइट। तो यहाँ से जो मैंने बनाया हुआ है मैं यहाँ से आपको ले लेता हूँ। सपोज आपको ये मिलेगा लास्ट में, तो आपको वहाँ पे एंटर करना है। मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से जो मैंने पहले बनाया था। सो, उसको क्या करना है, आपको यहाँ से ये कॉलन निकाल देना है। Okay, then you have to remove last three lines and first line, then ये कमेंट हटा देना है। सो, यहाँ पे क्या लिखना है हमें, टेस्ट डैश प्रोजेक्ट। ओके, तो मैं ये वापस कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे और यहाँ पे डाल देता हूँ। ये हो गया मेरा, उसको लिखना है टेस्ट। ओके, तो इसको सेव करना है यहाँ पे। तो हमने क्या किया, ये सर्विस हमें रन करनी है, तो आप इसको कॉपी कर लीजिए यहाँ से और आपको यहाँ से ओपन करना है नोटपैड को as a administrator, right. So मेरा एडमिन ही है, तो run as a administrator, then open file. So यहाँ पे आप देखिए विंडोज में 32 ड्राइवर्स और एक्स्ट्रा में आपको होस्ट फाइल मिलेगी, वहाँ पे आपको ओपन करना है उस फाइल को। अगर आप एडमिनिस्ट्रेटर में लॉगिन नहीं होगे तो आपका जो भी होगा वो सेव नहीं होगा। तो यहाँ पे मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया test dash project dot test, जो मेरा ये सर्वर पे स्टोर होगा। तो मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ, इसको क्लोज कर देता हूँ, इसको भी क्लोज कर देते हैं हम। अब क्या करना है, जब ने आपने कोई अपाचे सर्वर में इंस्टॉल किया, मीन्स चेंज किया उसकी कॉन्फ़िगर में, तो आपका जो भी ये है अपाचे सर्वर आपको पहले स्टॉप करना पड़ेगा, क्योंकि आप स्टॉप नहीं करोगे तो उसकी इफेक्ट नहीं आएगी। Then you have to start again. अब हमें क्या करना है, यहाँ पे जाना है। हमने क्या लिखा था, test slash project okay dot test. देखिए ये डायरेक्टरी आ गई हमारी। तो हम पब्लिक पे करेंगे तो हमारा पहला आ जाएगा, राइट। सो हमने हमारा जो भी इंडेक्स फाइल सेव होता है वो कहाँ पे होता है, सॉरी पब्लिक में होता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे xampp सर्वर में एट्टी डॉक, ये रहा हमारा टेस्ट प्रोजेक्ट और यह है पब्लिक। ये एच टी एम एल जो इंडेक्स फाइल है वो रन होती है यहाँ पे। सपोज आप यहाँ पे डायरेक्टली पब्लिक लिखोगे तो भी आपका वहाँ पे ओपन हो जाएगा। मैं वो भी आपको दिखा देता हूँ। देखिए हो गया 4.4.11। तो ऐसे आप Virtual Host क्रिएट करके आपका प्रोजेक्ट डायरेक्ट आप यूआरएल के थ्रू रन कर सकते हैं ब्राउजर में। ये था कि how to create the virtual host in the Windows. So मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अभी आप एप्लीकेशन कैसे क्रिएट करें। मीन्स जो Symfony वर्क कर रहा है उसका पहले मैं इंट्रोडक्शन दूंगा, जो एमवीसी वर्क कर रहा है तो उसमें दो तीन पॉइंट है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूंगा। Then after I will show to you how to create the application in Symfony framework. So इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching my YouTube channel. अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। Thank you.